C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 11, Beejganit, पृष्ठ 259। 11.10, एक समीकरण का हल। हम पिछले अनुच्छेद में देख चुके हैं कि समीकरण 2n बराबर 10 समीकरण 1 n बराबर 5 से संतुष्ट हो गई थी। N का कोई भी अन्य मान इस समीकरण को संतुष्ट नहीं करता है। समीकरण में चर का वह मान जो समीकरण को संतुष्ट करता है, उस समीकरण का एक हल यानी सॉल्यूशन कहलाता है। इस प्रकार n बराबर 5 समीकरण 2n बराबर 10 का एक हल है। ध्यान दीजिए कि n बराबर 6 समीकरण 2n बराबर 10 का हल नहीं है, क्योंकि n बराबर 6 के लिए 2n बराबर 2 गुणा 6 बराबर 12 है और यह 10 नहीं है। साथ ही n बराबर 4 भी हल नहीं है। बताइए क्यों नहीं है? आइए समीकरण x घटा 3 बराबर 11 समीकरण 2 को लें। यह समीकरण x बराबर 14 से संतुष्ट हो जाती है, क्योंकि x बराबर 14 के लिए समीकरण का बायां पक्ष बराबर 14 घटा 3 बराबर 11 बराबर दायां पक्ष है। यह समीकरण x बराबर 16 से संतुष्ट नहीं होती है, क्योंकि x बराबर 16 के लिए समीकरण का बायां पक्ष बराबर 16 घटा 3 बराबर 13 है, जो दाएं पक्ष के बराबर नहीं है। इस प्रकार x बराबर 14 समीकरण x घटा 3 बराबर 11 का एक हल है, परंतु x बराबर 16 इस समीकरण का हल नहीं है। साथ ही x बराबर 12 भी इस समीकरण का हल नहीं है। स्पष्ट कीजिए क्यों नहीं है। अब निम्नलिखित सारणी की प्रविष्टियों को पूरा कीजिए और स्पष्ट कीजिए कि आपके उत्तर हाँ या नहीं क्यों हैं। समीकरण, चर का नाम, हल, हाँ या नहीं। 1, x जमा 10 बराबर 30, x बराबर 10 नहीं।
दो, x जमा दस बराबर तीस, x बराबर तीस, नहीं। तीन, x जमा दस बराबर तीस, x बराबर बीस, हाँ। चार, p घटा तीन बराबर सात, p बराबर पाँच, नहीं। पाँच, p घटा तीन बराबर सात, p बराबर पंद्रह डैश। छः, p घटा तीन बराबर सात, p बराबर दस डैश। सात, तीन एन बराबर इक्कीस, एन बराबर नौ डैश। आठ, तीन एन बराबर इक्कीस, एन बराबर सात डैश। नौ, टी बटा पाँच बराबर चार, टी बराबर पच्चीस डैश। दस, टी बटा पाँच बराबर चार, टी बराबर बीस डैश। ग्यारह, दो एल जमा तीन बराबर सात, एल बराबर पाँच डैश। बारह, दो एल जमा तीन बराबर सात, एल बराबर एक डैश। तेरह, दो एल जमा तीन बराबर सात, एल बराबर दो डैश। पृष्ठ दो सौ साठ। समीकरण दो एन बराबर दस का हल ज्ञात करने के लिए हमने n के विभिन्न मानों की एक सारणी तैयार की थी और फिर इस सारणी से n का वह मान चुन लिया जो समीकरण का हल था, अर्थात समीकरण को संतुष्ट करता था। हमने जो किया वो एक प्रयत्न और भूल विधि यानी a trial and error method थी। यह हल ज्ञात करने की सीधी यानी प्रत्यक्ष या व्यावहारिक विधि नहीं है। अब हम समीकरण को हल करने अर्थात उसको ज्ञात करने की एक सीधी विधि अपनाते हैं। हम केवल अगले वर्ष अर्थात अगली कक्षा में ही समीकरण हल करने की एक क्रमबद्ध विधि का अध्ययन करेंगे। Beejganit का प्रारंभ। यह कहा जाता है कि गणित की एक शाखा के रूप में Beejganit का प्रारंभ लगभग 1550 ईस्वी पूर्व में अर्थात आज से 3500 वर्ष पूर्व हुआ, जब मिस्रवासियों ने अज्ञात संख्याओं को व्यक्त करने के लिए संकेतों का प्रयोग करना प्रारंभ किया था। 300 ईस्वी पूर्व के आसपास भारत में अज्ञातों को अक्षरों से व्यक्त करना और Vyanjak बनाना एक बहुत सामान्य बात थी।
अनेक महान भारतीय गणितज्ञों जैसे आर्यभट्ट जन्म चार सौ छिहत्तर ईस्वी, ब्रह्मगुप्त जन्म पाँच सौ अट्ठानवे ईस्वी, महावीर जो लगभग 850 ईस्वी में रहे और भास्कर द्वितीय जन्म 1114 ईस्वी तथा कई अन्य ने Beejganit के अध्ययन में बहुत योगदान दिया। उन्होंने अज्ञात राशियों के लिए बीज, वर्ण इत्यादि जैसे नाम दिए और उन्हें व्यक्त करने के लिए रंगों के नामों के प्रथम अक्षरों के रूप में प्रयोग किया, जैसे काला से का, नीला से नी इत्यादि। एल्जेब्रा के लिए भारतीय नाम Beejganit इन्हीं प्राचीन भारतीय गणितज्ञों के समय काल का है। शब्द एल्जेब्रा लगभग 825 ईस्वी में बगदाद के एक अरब गणितज्ञ मुहम्मद इबन अल खुवारिज्मी द्वारा लिखित एक पुस्तक अल जिबार वॉल अल मुगाबालाह के शीर्षक से लिया गया है। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव पाँच। एक, बताइए कि निम्नलिखित में से कौन से कथन समीकरण यानी चर संख्याओं के हैं। सकारण उत्तर दीजिए। समीकरणों में संबद्ध चर भी लिखिए। ए सत्रह बराबर एक्स जमा सत्रह, बी टी घटा सात पाँच से बड़ा, सी चार बटा दो बराबर दो, डी सात गुणा तीन घटा तेरह बराबर आठ, ई पाँच गुणा चार घटा आठ बराबर दो एक्स, एफ एक्स घटा दो बराबर शून्य, जी दो एम तीस से छोटा, एच दो एन जमा एक बराबर ग्यारह, आई सात बराबर ग्यारह गुणा पाँच घटा बारह गुणा चार, जे सात बराबर ग्यारह गुणा दो जमा पी, के बीस बराबर पाँच वाई, एल तीन क्यू बटा दो पाँच से छोटा, एम जेड जमा बारह चौबीस से बड़ा, एन बीस घटा कोष्ठकों में दस घटा पाँच बराबर तीन गुणा पाँच, ओ सात घटा एक्स बराबर पाँच। पृष्ठ दो सौ इकसठ। दो, सारणी के तीसरे स्तंभ में प्रविष्टियों को पूरा कीजिए। क्रम संख्या, समीकरण, चर का मान, समीकरण संतुष्ट हाँ या नहीं। ए दस वाई बराबर अस्सी, वाई बराबर डैश।
दस। बी दस वाई बराबर अस्सी, वाई बराबर डैश आठ। सी दस वाई बराबर अस्सी, वाई बराबर डैश पाँच। डी चार एल बराबर बीस, एल बराबर डैश बीस। ई चार एल बराबर बीस, एल बराबर डैश अस्सी। एफ चार एल बराबर बीस, एल बराबर डैश पाँच। जी बी जमा पाँच बराबर नौ, बी बराबर डैश पाँच। एच बी जमा पाँच बराबर नौ, बी बराबर डैश चार। जे एच घटा आठ बराबर पाँच, एच बराबर डैश आठ। के एच घटा आठ बराबर पाँच, एच बराबर डैश शून्य। एल एच घटा आठ बराबर पाँच, एच बराबर डैश तीन। एम पी जमा तीन बराबर एक, पी बराबर डैश तीन। एन पी जमा तीन बराबर एक, पी बराबर डैश एक। ओ पी जमा तीन बराबर एक, पी बराबर डैश शून्य। पी पी जमा तीन बराबर एक, पी बराबर डैश माइनस एक। क्यू पी जमा तीन बराबर एक, पी बराबर डैश माइनस दो। तीन। प्रत्येक समीकरण के सम्मुख कोष्ठकों में दिए मानों में से समीकरण का हल चुनिए। दर्शाइए कि अन्य मान समीकरण को संतुष्ट नहीं करते हैं। ए पाँच एम बराबर साठ, दस, पाँच, बारह, पंद्रह। बी एन जमा बारह बराबर बीस, बारह, आठ, बीस, शून्य। सी पी घटा पाँच बराबर पाँच, शून्य, दस, पाँच, माइनस पाँच। डी क्यू बटा दो बराबर सात, सात, दो, दस, चौदह। ई आर घटा चार बराबर शून्य, चार माइनस चार, आठ, शून्य। एफ एक्स जमा चार बराबर दो, माइनस दो, शून्य, दो, चार। चार। ए नीचे दी हुई सारणी को पूरा कीजिए और इस सारणी को देखकर ही समीकरण m जमा दस बराबर सोलह का हल ज्ञात कीजिए।
M m जमा दस, एक डैश दो डैश तीन डैश चार डैश पाँच डैश छः डैश सात डैश आठ डैश नौ डैश दस dash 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 dash. B. नीचे दी हुई सारणी को पूरा कीजिए और इस सारणी को देखकर ही समीकरण पाँच टी बराबर पैंतीस का हल ज्ञात कीजिए। T पाँच टी तीन डैश चार डैश पाँच डैश छः डैश सात डैश आठ डैश नौ डैश दस डैश ग्यारह dash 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 dash. पृष्ठ दो सौ बासठ। सी। सारणी को पूरा कीजिए और समीकरण z बटा तीन बराबर चार का हल ज्ञात कीजिए। Z z बटा तीन, आठ, दो दो बटा तीन, नौ, तीन, दस, तीन एक बटा तीन, ग्यारह, डैश, बारह, डैश, तेरह, डैश, चौदह, डैश, पंद्रह, डैश, सोलह, dash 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 dash. D. सारणी को पूरा कीजिए और समीकरण m घटा सात बराबर तीन का हल ज्ञात कीजिए। M m घटा सात, पाँच डैश छः डैश सात डैश आठ डैश नौ डैश दस डैश ग्यारह डैश बारह डैश तेरह dash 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 dash. पाँच। निम्नलिखित पहेलियों को हल कीजिए। आप ऐसी पहेलियाँ स्वयं भी बना सकते हैं। मैं कौन हूँ? एक। एक वर्ग के अनुदिश जाइए, प्रत्येक कोने को तीन बार गिनकर और उससे अधिक नहीं, मुझमें जोड़िए और ठीक चौंतीस प्राप्त कीजिए। दो। सप्ताह के प्रत्येक दिन के लिए मेरे से ऊपर गिनिए। यदि आपने कोई गलती नहीं की है तो आप तेईस प्राप्त करेंगे।
तीन, मैं एक विशिष्ट संख्या हूँ। मुझमें से एक छह निकालिए और क्रिकेट की एक टीम बनाइए। चार, बताइए मैं कौन हूँ? मैं एक सुंदर संकेत दे रही हूँ। आप मुझे वापस पाएँगे यदि मुझे बाईस में से निकालेंगे। हमने क्या चर्चा की? एक, हमने तीलियों का प्रयोग करके अक्षरों और अन्य आकार बनाने के प्रतिरूप देखे। हमने किसी आकार को कई बार बनाने के लिए आवश्यक तीलियों की संख्या के लिए व्यापक नियम लिखना सीखा। वह आकार जिसे बनाया जा रहा है, जितनी बार बनाया जाता है, वह संख्या बदलती रहती है। इसके मान एक, दो, तीन इत्यादि हो सकते हैं। यह एक चर है, जिसे किसी अक्षर जैसे एन से व्यक्त किया जाता है। पृष्ठ दो सौ तिरसठ। दो, एक चर विभिन्न मान लेता यानी ग्रहण करता है। इसका मान स्थिर यानी निश्चित नहीं होता। एक वर्ग की लंबाई का कुछ भी मान हो सकता है। यह एक चर है, परंतु किसी त्रिभुज के कोणों की संख्या तीन निश्चित है। यह एक चर नहीं है। तीन, हम एक चर को दर्शाने के लिए कोई भी अक्षर N, L, M, P, X, Y, Z इत्यादि का प्रयोग कर सकते हैं। चार, व्यावहारिक स्थितियों में हम चरों की सहायता से विभिन्न संबंधों को व्यक्त कर सकते हैं। पाँच, चर संख्याएँ ही हैं, यद्यपि इनके मान स्थिर या निश्चित नहीं हैं। हम संख्याओं की तरह इन पर योग, व्यवकलन, गुणन और विभाजन की संक्रियाएँ कर सकते हैं। विभिन्न संक्रियाओं का प्रयोग करके हम चर वाले Vyanjak जैसे x घटा तीन, x जमा तीन, दो एन, पाँच एम, पी बटा तीन, दो वाई जमा तीन, तीन एल घटा पाँच इत्यादि बना सकते हैं। चर हमें ज्यामिति और अंकगणित दोनों के सामान्य नियमों को व्यापक रूप में व्यक्त करने में समर्थ बनाते हैं। उदाहरणार्थ, यह नियम के दो संख्याओं को किसी भी क्रम में जोड़ने पर योग वही रहता है। हम a जमा b बराबर b जमा एक के रूप में लिख सकते हैं। यहाँ चर a और b किसी भी संख्या एक, बत्तीस, एक हजार, माइनस सात, माइनस बीस इत्यादि के मान ले सकते हैं।
सात, समीकरण चर पर एक प्रतिबंध होता है। इसे एक चर वाला Vyanjak बराबर एक स्थिर संख्या के रूप में भी ले सकते हैं, जैसे x घटा तीन बराबर दस है। आठ, एक समीकरण के दो पक्ष होते हैं, बायां पक्ष यानी LHS और दायां पक्ष यानी RHS। इन दोनों के बीच में समता यानी समीका का चिन्ह होता है। नौ, समीकरण का बायां पक्ष समीकरण के दाएँ पक्ष के बराबर उस समीकरण में संबद्ध चर के एक निश्चित मान के लिए ही होता है। हम कहते हैं कि चर का वह निश्चित मान समीकरण को संतुष्ट करता है। स्वयं यह मान समीकरण का हल कहलाता है। दस, हल ज्ञात करने की एक विधि प्रयत्न और भूल विधि है। इस विधि में हम चर को कई मान देकर यह जाँच करते हैं कि यह मान समीकरण को संतुष्ट करता है या नहीं। चर को हम ऐसे विभिन्न मान तब तक देते रहते हैं जब तक हम चर का वह सही मान न प्राप्त कर लें जो समीकरण को संतुष्ट करता है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.